हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नितिन और PC tablet की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोगों ने टाइटल तो देख ही लिया होगा, is OnePlus settling down, never settle उनकी फिलॉसफी है। लेकिन मुझे कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि OnePlus 6 device जो इन्होंने लॉन्च किया है, ये डिवाइस आते आते ये खुद ही अपनी फिलॉसफी भूल चुके हैं, जो ये Never Settle never settle करते रहते हैं। OnePlus 6 को मार्केट में आए हुए करीबन करीबन एक महीना हो चुका है और पिछले एक महीने से मैंने भी इस डिवाइस को काफ़ी बार यूज़ किया है। ये मेरे पास है भी। इस डिवाइस को देखने के बाद में ना दिमाग में सिर्फ एक ही चीज़ आती है, नहीं एक्चुअली दो आती है, iPhone 10, Samsung Galaxy S9 Plus। iPhone 10 वो भी चिन्ह के साथ, सिर्फ नोच नहीं चिन्ह के साथ, और Galaxy S9 Plus। भाई मतलब डिज़ाइनर्स वगैरह क्या छुट्टी पे गए हुए हैं क्या OnePlus वाले सारे, कि इधर से उधर से उठाया और बना दिया बस कुछ भी। Never Settle कहाँ है? किस चीज़ के लिए बोले इसके अंदर कि इसके अंदर कोई वाव फैक्टर है? There is no wow factor in this phone. मतलब OnePlus 6 को देख के ना मुझे तो ना एक वो हिंदी की कहावत याद आ जाती है, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा। वह एप्पल का देख के नोच वाला डिस्प्ले उठा लिया, गैलेक्सी S9 का कैमरा सेटअप, फिंगरप्रिंट सेंसर का सेटअप, लोगो सब कुछ है ना वैसे लगा दिया, ग्लास बैक लगा दिया, वायरलेस चार्जिंग दी नहीं, कोई IP rating नहीं है। ग्लास बैक क्यों लगाया है फिर, जब मतलब कि हमें तो ना ट्रेंड फॉलो करना है, खाली लोगों को बेवकूफ़ बनाना, लोगों को काटना है बस बिना मतलब में ट्रेंड के नाम के ऊपर। अरे भाई iPhone 10 में वायरलेस चार्जिंग है, गैलेक्सी के सैमसंग के गैलेक्सी S9 S9 Plus में वायरलेस चार्जिंग है, तो आप लोग क्यों नहीं दे रहे हो? क्या मतलब वो 6T के लिए बचा के रखा है? अभी तो आप बोल रहे हो कि ये टेक्नोलॉजी आपके प्रेजेंटेशन में आप लोग बोलते हो कि अभी वायरलेस चार्जिंग इतना वायबल नहीं है क्योंकि डैश चार्ज ये डैश चार्ज वो।
Big trend of 2018. What we believe is that when it comes to speed, charging is the priority, and wireless charging speeds are just not even same league as dash charge.
अरे भाई ठीक है, लेकिन अगर ग्लास बैक लगा रहे हो तो वायरलेस चार्जिंग देने में क्या दिक्कत है? लोगों को प्रीफर्ड जो हो वो उनको यूज़ करने दीजिए ना आप। कभी तो आप कहते हो कि हम लोग कम्युनिटी का फीडबैक लेते हैं, कम्युनिटी के फीडबैक के अकॉर्डिंग हमने 3.5 mm जैक रख रखा है इसके अंदर अभी तक, हम ये करते हैं हम वो करते हैं। कम्युनिटी का फीडबैक है, they like to use wireless charging. जब बाकी सारी कंपनीज इसको एक स्टैंडर्ड लेके चल रही है तो आप लोगों को क्या दिक्कत है करने में? आप लोग क्यों नहीं करते हो? कहाँ है वाव फैक्टर, क्या है वाव फैक्टर इसके अंदर? आप लोग कहते हो कि ये स्पिल प्रूफ है, लेकिन हम गारंटी वारंटी कुछ नहीं कह देते हैं इसकी, तो क्यों बोलते हो आप जब है ही नहीं तो कुछ? आप लोग मुझे एक चीज़ समझाओ, मतलब OnePlus हर अपने आने वाले डिवाइस के अंदर प्रोसेसर अपग्रेड करता है, प्रोसेसर आपने इसमें भी अपग्रेड कर दिया, रैम इंक्रीज डिक्रीज करता है वो आपने इसमें फिर से कर दिया, आप डिस्प्ले अपग्रेड करते चले जाते हो जिस तरीके से डिस्प्ले अपग्रेड हो रहा है। वाव फैक्टर कहाँ है? iPhone 10 आया, उसके साथ ये नोच डिस्प्ले वाला जो था इनोवेशन ये आया, फेस अनलॉक आया, सैमसंग गैलेक्सी S9 Plus के अंदर वेरिएबल अपर्चर है, इस फ़ोन में क्या है, ऑलमोस्ट फ्रंट का और रियर का एक कैमरा तो 5T वाला है, सिंपल एक कैमरा आपने अपग्रेड कर दिया है, वो तो और कंपनीज भी करती आती है। क्यों बोलते हो नेवर सेटल नेवर सेटल? इसके अंदर सब कुछ तो सेटलिंग डाउन वाला है, इधर से उठाया उधर से उठाया, चिपका दिया, बना के फ़ोन दे दिया मार्केट के अंदर। ओहो, और आप किसी भी पॉपुलर एंटरटेनमेंट फ्रेंचाइज के साथ कोलैबोरेशन कर लो, पिछली बार स्टार वॉर्स का निकाल दिया, इस बार आपने एवेंजर्स का एडिशन निकाल दिया, उसके नाम के आप 7-8 हज़ार रुपये और फालतू ले लेते हो लोगों से, फिर कहते हो कि never settling. Is this never settling? कुछ करो अपने डिवाइसेस के अंदर, कुछ ऐसा लेके आओ कि you stand by your particular thing which you say never settle. क्या चीज़ है इसके अंदर नेवर सेटल वाली, आप बताओ। वीवो नेक्स्ट लेके आया है जिसके अंदर स्लाइडिंग कैमरा है, इससे अच्छा वीवो X21 है, उसके अंदर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। और आगे रूमर्स आ रहे हैं कि सैमसंग S10 में भी ये चीज़ें आएंगी। उसके बाद में Oppo Find X, वो और भी ज़्यादा इनोवेटिव डिवाइस है, उसके अंदर पूरे कैमरास फ्रंट और बैक मूव होकर निकल जाते हैं, जिसके अंदर almost 95% screen to body ratio है। That is called as never settling, that is called trying something new, that is innovation. This is not innovation, this is a plain device following Apple's approach only. जिस तरीके से एप्पल करता है ना कि जिस तरीके 7 iPhone 7, 8, 8 plus वाली जो सीरीज़ है उसको एप्पल एक मैच्योर डिवाइस की तरह निकालता है। This is a mature device, you are just following footsteps of Apple, nothing else. इसके अंदर कोई इनोवेशन नहीं है, खुश होने की ज़रूरत नहीं है कि इसमें कोई इनोवेशन है। और 5 और 5T users के लिए तो ये बिल्कुल भी कोई वर्थ अपग्रेड नहीं है। मतलब किस पॉइंट के ऊपर कहा जाए कि आप 40,000 रुपये खर्च करके ये फ़ोन खरीद लो, कोई पॉइंट ही नहीं है। हाँ, बस 845 प्रोसेसर लेना है, 8 GB RAM लेनी है। अरे 8 GB RAM आप लोग OnePlus 5 से देने लग रहे हो, OnePlus 5 के टाइम से ऑफर करने लग रहे हो, कहाँ से क्या है? UFS 2.1 है अगर हम स्टोरेज की बात करें। हाँ, you are using best of the specs, I am not saying कि ये फ़ोन एक बेकार फ़ोन है, but this phone doesn't go by the never settling wow, never settling wow factor, वो चीज़ नहीं है इस फ़ोन के अंदर। और अगर मैं और बाकी पॉइंट्स पे बात करूं, अगर मैं ऑडियो क्वालिटी की बात करता हूं, इसमें कुछ सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट नहीं है। ये दोनों फ़ोन है मेरे पास, OnePlus 5 है ये, मैं खुद एज पर्सनल डिवाइस कैरी करता हूँ इसको। मतलब मैं एक रिव्यूअर होकर, टेक रिव्यूअर होकर, मेरा मन नहीं कर रहा है कि मैं OnePlus 5 छोड़ के OnePlus 6 को अपना डेली ड्राइवर बना लूँ। मुझे इसके अंदर कुछ भी एक्साइटिंग नहीं लग रहा है डिवाइस के अंदर, क्यों बनाऊँ मैं इसको? ये जस्ट ऐसा डिस्प्ले दिख रहा है ना वीवो के फ़ोन्स में, वीवो V9 के साथ आ रहा है ऐसा डिस्प्ले। इस वीडियो के थ्रू मैं हमारे व्यूअर्स के साथ साथ OnePlus की टीम से भी डायरेक्टली बात कर रहा हूँ एक ओपन फोरम पे, ओपन चैनल पे, कि वो अपनी फिलोसफी से हटे नहीं, मार्केट में बस अपने जो सिस्टर कंसर्न है जैसे ओप्पो, वीवो, उनकी तरह बस बल्क में फ़ोन बेचने, डिवाइसेस बेचने के बारे में ना सोचे तो ही अच्छा होगा। ये कंपनी एक टेक जो गीक्स होते हैं उनके लिए शायद डिवाइसेस बनाती थी और लेटेस्ट इनोवेशंस अपने डिवाइसेस के अंदर डालने में बिलीव करती थी, जो कि इन्होंने किया भी है। लेकिन कहीं ना कहीं अब वो एक फ़िलोसफी जो है कि एक सही सा अब हमने ब्रांड नेम बना लिया है, लोग हमारे ब्रांड नेम पे ट्रस्ट करते हैं, तो सिंपल सिंपल बस छोटी छोटी चीज़ें इधर से उधर करके डिवाइस नया लॉन्च कर दो और उसको मार्केट में बल्क में सेल कर लो।
ये चीज़ गलत है, ये एक तरीके का धोखा है जो आप लोग, जो OnePlus अपने लॉयल फॉलोअर्स के साथ कर रहा है। I hope कि 6T में ऐसा देखने को ना मिले, 6T में वो लोग कुछ डिफरेंट करें जिसको देख के लगे कि भाई OnePlus ने कुछ एक्स्ट्रा किया है और Never Settle वाली अप्रोच है। देखिए मिस्टेक सब करते हैं और अपनी मिस्टेक से ही सब सीखते हैं। OnePlus ने OnePlus 2 किया, OnePlus X किया, लेकिन वो एक बोल्ड स्टेप थे और उसको सबने अप्रिशिएट किया। ठीक है, कंपनी को प्रॉफिट्स भी बनाने होते हैं, सब कुछ करना होता है, बिजनेस पार्ट भी देखना होता है, लेकिन आप एक अपनी फिलोसफी से कभी हट नहीं सकते हो पीछे। तो आपकी फिलोसफी Never Settle वाली है तो आप उसको फॉलो कीजिए और अपने बायर्स को, अपने फैंस को आप कुछ ऐसा नया एक्साइटिंग दीजिए जिसको देख के वो खुश हों और जिसको वो कैरी करने में प्राउड फील करें। जिस तरीके से था ये डिवाइस Never Settle वाला है, आप देख लीजिए। आपको एक नॉर्मल अपग्रेड अगर करना है, 40,000 रुपये लगाने एक ऐसे डिवाइस के ऊपर जिसके अंदर सब कुछ बस ओकेश ओकेश है, तो वो आपकी चॉइस है। लेकिन मैं जहाँ तक यही कहूँगा कि आप दूसरी कंपनीज का फ्लैगशिप कंसिडर कीजिए, वो थोड़े से कॉस्टली ज़रूर है लेकिन वो वर्थ वैल्यू फॉर मनी है। आपको कुछ ना कुछ नया यूज़ करने को मिलेगा। मैं 835 का OnePlus 5 use कर रहा हूँ, ये 845 है, भाई कुछ डिफरेंस नहीं है डे टू डे यूसेज में। I am not talking about heavy performance, but day to day usage में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। मैं स्टिल अभी तक कुछ भी इस तरीके का लैग फेस नहीं कर रहा हूँ OnePlus 5, जहाँ पर मुझे फील हो कि मुझे अपग्रेड करना होगा। बेमतलब में पैसे वेस्ट मत कीजिए। अगर आपको अपग्रेड ही करना है तो वायरलेस चार्जिंग वाला डिवाइस लीजिए या फिर Pixel 2 XL लीजिए जिसके अंदर बहुत ही अमेजिंग फोटोज आती है और लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आती रहती है। तो मेरा बस इतना ही कहना है कि मेक अ स्मार्ट परचेज। जिस तरीके से ये फ़ोन है उस हिसाब से तो Nokia 7 Plus भी बहुत सही है जो 25,000 रुपये में आपको मिल जाएगा। बहुत लोग तो नोच को डिसलाइक करते हैं और वो डिसेबल रखना चाहते हैं, तो फिर कोई पॉइंट ही नहीं है। 5T है, 5T ले लो, या फिर Nokia 7 Plus जैसा मैंने बताया वैसे Nokia 7 Plus ले लो, वो 25,000 रुपये में आ जाएगा, 15,000 रुपये और बचाओगे, तो कोई पॉइंट नहीं है 40,000 रुपये डालने का OnePlus 6 के अंदर। तो मुझे OnePlus 6 को लेकर जैसा फील हुआ वो सब मैंने आपको बताया, और आप इन पॉइंट्स को कंसिडर कीजिए और सोच समझकर अपना पैसा इन्वेस्ट कीजिए। और ये वीडियो खत्म करने से पहले ये है हमारे लास्ट वीडियो के गिव अवे के विनर, कॉन्ग्रेचुलेशंस। और साथ के साथ आज के गिव अवे में हमारे पास देने के लिए OnePlus 5T के 3 ये कूल कवर्स। और इस गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको करना है एक सिंपल सा काम, आप लोगों को शेयर करना है ये video with the hashtag OnePlus is settling down. और ये हैशटैग आप देख लीजिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे लिखा हुआ है, वहां से कॉपी कीजिए और इसको वीडियो को शेयर करें साथ में इस हैशटैग से। और हम लोग रैंडमली हैशटैग्स को ट्रैक करके 3 विनर सेलेक्ट करेंगे और तीनों विनर को एक एक ये कवर हम लोग सेंड करेंगे। तो चलिए मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, शुभ रात्रि, जय हिंद, वंदे मातरम, मेरा भारत महान।